कांग्रेस के पूर्व सांसद राहुल गांधी की सदस्यता रद्द होने के बाद से ही पूरे देश में कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन जारी है। इसी कड़ी में बिलासपुर में भी कांग्रेस के छत्तीसगढ़ प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम के नेतृत्व में राहुल गांधी के समर्थन में मशाल रैली निकाली गई थी, जिसमें भारी संख्या में कांग्रेस समर्थक इकट्ठा हुए थे। लोकतंत्र बचाओ मशाल रैली गांधी चौक से देवकी नंदन चौक तक निकाली गई। देवकी नंदन चौक पर मंच बनाया गया था। रैली समाप्त होने के बाद कुछ नेताओं ने भाषण देना शुरू किया, लेकिन इस दौरान स्टेज पर इतनी भीड़ इकट्ठा हो गई कि वह इसका वज़न न उठा सका और तुरंत टूट गया। जिस दौरान स्टेज टूटा, उस दौरान कांग्रेस के कई नेता उस पर खड़े थे और वे सभी ज़मीन पर गिर पड़े। इसमें कुछ कार्यकर्ताओं और नेताओं को हल्की चोटें आई हैं। हालाँकि किसी के गंभीर रूप से घायल होने की खबर नहीं मिली है।